नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत करते हैं आपका एक नए विशेषांक में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं संकष्टी चतुर्थी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी का हिंदू धर्म में बड़ा महत्व है। मान्यता के अनुसार किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले भगवान गणेश की पूजा की जाती है। भगवान गणेश को अन्य सभी देवी देवताओं में प्रथम पूजनीय माना गया है। उन्हें बुद्धि, बल और विवेक का देवता का दर्जा प्राप्त है। मित्रों, भगवान गणेश अपने भक्तों की सभी परेशानियां और किसी को भी दुख को हर कर लेते हैं, इसलिए इन्हें विघ्नहर्ता और संकट मोचन कहा जाता है। भगवान गणेश जी के लिए किया जाने वाला संकष्टी चतुर्थी व्रत काफी प्रचलित है। संकष्टी चतुर्थी पाँच सितंबर दिन शनिवार को है। तो आइए जानते हैं संकष्टी चतुर्थी की पूजा विधि और क्या है इसका महत्व। दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी का मतलब होता है संकट को हरने वाले चतुर्थी। संकष्टी संस्कृत भाषा से लिया गया दोस्तों एक शब्द है जिसका सीधा और सिंपल अर्थ होता है कठिन समय में मुक्ति पाने वाला। इस दिन व्यक्ति अपने दुखों से छुटकारा पाने के लिए गणपति की आराधना करता है। पुराण के अनुसार चतुर्थी के दिन गौरी पुत्र गणेश की पूजा करना बहुत ही फलदायी होता है, क्योंकि इस दिन आपकी मनोवांछित कामनाएं पूर्ण होती है। दोस्तों, इस दिन लोग सूर्योदय के समय से लेकर चंद्रमा उदय होने के समय तक उपवास रखते हैं। संकष्टी चतुर्थी की क्या है पूजा विधि, आइए जानते हैं। दोस्तों, गणपति में आस्था रखने वाले लोग इस दिन उपवास रखकर उन्हें प्रसन्न कर उन्हें मनचाहे फल की कामना करते हैं। इस दिन आप प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठ जाए और नहा धोकर स्वच्छ एवं स्वस्थ कपड़े पहन ले। दोस्तों, व्रत करने वाले लोग स्नान कर साफ और धुले हुए कपड़े पहने। लाल रंग का वस्त्र धारण कर शुभ माना जाता है। साथ में यह भी कहा जाता है कि ऐसा करने से यह व्रत सफल होता है। स्नान के बाद गणपति की पूजा करें। पूजा करने के बाद अपना मुंह पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए। उसे के बाद गणपति की मूर्ति या फूलों से अच्छी तरह से सजा ले। दोस्तों, पूजा में आप तिल है दोस्तों, गुड़ है, लड्डू है, फूल है, तांबे के कलश में पानी, धूप, चंदन, प्रसाद के तौर पर केला या नारियल अवश्य रखें। मित्रों, ध्यान रहे दोस्तों कि पूजा के समय देवी दुर्गा की प्रतिमा या मूर्ति भी हमारे पास रखें। ऐसा करना बेहद ही शुभ माना जाता है। गणपति की रोली लगाएं, पूजा और जल अर्पित करें तथा गणेश गायत्री मंत्र के साथ गणेश भगवान को याद करें। मेरे प्यारे दोस्तों, पूजा के बाद आप फल, मूंगफली, खीर, दूध या साबुदाने को छोड़कर कुछ भी ना खाएं। बहुत से लोग व्रत वाले दिन सेंधा नमक का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सेंधा नमक नजरअंदाज करने की कोशिश करें।
शाम के समय चांद के निकलने से पहले गणपति की पूजा करें और संकष्टी व्रत कथा का पाठ करें। पूजा समाप्त होने के बाद प्रसाद बांटे और रात को चांद देखने के बाद व्रत खेला जाता है। इस प्रकार संकष्टी चतुर्थी का व्रत पूर्ण हो जाता है। संकष्टी के दिन गणपति की पूजा करने से नेगेटिविटी दूर होती है और शांति बनी रहती है। ऐसा कहा जाता है गणेश जी घर में आ रही सारी विपदाओं को दूर करते हैं और मनोवांछित फल प्रदान करते हैं तथा उस दिन यह बहुत शुभ माना जाता है। सूर्योदय से प्रारंभ होने वाला यह व्रत चंद्र दर्शन के बाद संपन्न होता है, इसलिए यह व्रत का महात्म्य बहुत ही अधिक है। उम्मीद है दोस्तों आज की यह वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर हमें मोटिवेट करें। धन्यवाद।